मटर के छोले की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप इसको मटर के छोले बोले या मटर की सब्जी बोले, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। आप इसको समोसा चाट की तरह खा सकते हैं, रगड़ा पेटीज के साथ खा सकते हैं, या फिर आप इसको एज ए चाट भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है, या फिर आलू के टिक्की के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो चाट के फॉर्म में खाएं या सब्जी के साथ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको लेनी है सफ़ेद वाली मटर। तो ये मैंने ली है एक कप के करीब। इसको सबसे पहले अच्छे से पानी से एक से दो बार धो लेना और इसके बाद में इसको रात भर भीगने के लिए हम छोड़ देंगे। तो मटर को भीगने में टाइम लगता है, आप इसको रात भर भिगोएंगे तो आपको रिजल्ट ज़्यादा अच्छा मिलेगा। मटर गलती भी जल्दी है और बहुत ही बढ़िया अच्छे से गल भी जाती है। अगर आपके पास टाइम कम है तो पाँच से छः घंटे भी भिगो सकते हैं। यहाँ पर देखिए रात भर भीगी हुई यहाँ पर सफ़ेद मटर है। तो अब इसका पानी हम ये वाला फेंक देंगे। तो मैंने इसको छलनी में ट्रांसफ़र कर दिया है और एक बार धो दिया था। अब इस मटर को हम कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो एक कप मटर थी, हम इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पर इसमें एक आलू, एक मीडियम साइज का आलू डाला है, कच्चा आलू लिया था जिसको कि इस तरह से क्यूब्स में कट करके डाल दिया। हाफ टी स्पून के करीब नमक ऐड करेंगे और इसके साथ ही आधी चम्मच के करीब ही हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। अब हमने यहाँ पर एक कप के करीब मटर ली थी, तो हम इसी कप से नापकर लगभग ढाई कप के करीब पानी ऐड करेंगे। वैसे पानी बहुत ज़्यादा है, इतना मैटर नहीं करता, ऐसा नहीं है कि पानी अगर आप थोड़ा ज़्यादा ऐड कर देंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम आएगी। ये इसलिए मैंने बताया ताकि आपको बिल्कुल सटीक मेजरमेंट मिल जाए और आपको परेशानी ना हो बनाने में। तो ये देखिए ढाई से तीन कप पानी भी डाल सकते हो आप। यहाँ पर देखिए हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया, ढक्कन लगा देंगे कुकर का और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर या मीडियम हाई फ्लेम पर इसमें हम चार से पांच सीटी ले लेंगे। हो सकता है कि आपकी मटर अच्छे से ना गल पाए। अगर ऐसी प्रॉब्लम आपकी मटर में आ रही है, आपने एक से दो बार पहले बनाई हुई है, क्योंकि बहुत सारी मटर हम मार्केट से लाते हैं तो वो हार्ड होती है, हम उसको रात भर भिगोते हैं तब भी वो अच्छे से नहीं गलती, तो उस केस में आप बॉईल करते वक्त मटर के साथ एक चुटकी खाने वाला सोडा भी डाल सकते हैं, तो उससे भी मटर बहुत अच्छे से गल जाती है। यहाँ पर देखिए बिना सोडे के ही मटर को मैंने गला लिया है। आलू भी ऐड किए थे, आलू को थोड़ा सा इस तरह से स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो हल्का सा मटर को भी मैंने मैश किया था, हल्का सा आलू को भी मैश किया है। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, बिल्कुल भी पानी अलग अलग नहीं है, अच्छे से ये मैश भी हो गया है और बहुत ही बढ़िया कंसिस्टेंसी इसकी आ गई है। पानी की अगर और ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में हम ऐड कर सकते हैं। अब इसके लिए तड़का हम बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है। तेल को अच्छे से हीट करेंगे, दो टेबल स्पून के करीब तेल लिया है और इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के करीब क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा। ग्रीन चिली ऐड करेंगे, तीन से चार हरी मिर्च ऐड करेंगे इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर चाट के लिए बना रहे हैं इसलिए आप इसमें हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ही रखें। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसको कि फाइनली चॉप करके हमने ऐड किया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने प्याज को चॉपर में चॉप किया है ताकि अच्छे से फाइनली चॉप हो पाए, और इसको भी हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे।
आप चाहे तो इसमें फ्रेश जिंजर और फ्रेश गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं बारीक बारीक काट कर। मैंने यहाँ पर पेस्ट ऐड किया है तो मैं इसमें ऐड करूंगी यहाँ पर घर का बना हुआ हाफ टी स्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। जिन लोगों के पास जिंजर गार्लिक पेस्ट नहीं है या फिर जो लोग नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। तो हाफ टी स्पून मैंने डाल दिया इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी लगातार चलाते हुए हम प्याज के साथ ही भून लेंगे। तो प्याज को हमें हल्का सा कलर देना है, हल्का सा ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा कलर नहीं देना है। ऐसा नहीं है कि प्याज को आपने भून भून कर बिल्कुल ब्राउन कर लिया तो आपकी matar chole का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर मटर के छोले हम बना रहे हैं तो उसका कलर भी अच्छा आना चाहिए, टेस्ट भी अच्छा आना चाहिए। प्याज को हमने भून लिया है, इसने तेल को छोड़ दिया। अब इसमें ऐड करेंगे दो टमाटर, जिसको कि मैं घिसकर ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर टमाटर को हमने कद्दूकस करके ऐड किया हुआ है, इसको भी हम यहाँ पर प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। तो जैसे एक चम्मच के करीब मैंने डाला इसमें धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून डाला इसमें लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च अपने अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हो। वन फोर टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और वन फोर टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डाला है गरम मसाला पाउडर। आधी चम्मच के करीब नमक डाला है। नमक हमने पहले भी मटर को बॉईल करते वक्त डाला था, इसलिए नमक अभी कम ऐड किया है। बाद में अगर आपको कम लगे तो नमक आप बढ़ा सकते हो, तो शुरुआत में थोड़ा सा कम ही रखें और अच्छे से सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया ताकि मसाला हमारा जले ना। तो मसाले अच्छे से पक जाएं इसके लिए फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसको ढककर हम छोड़ देंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो पानी डाल दिया है तो हमारे मसाले भी नहीं जलेंगे और टमाटर भी अच्छे से पक जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लगभग चार मिनट के बाद में मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए टमाटर भी बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, साथ ही हमारा मसाला बनकर बिल्कुल तैयार है। इसने ऑयल को रिलीज कर दिया है। एक बार इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इस हमने जो मटर को बॉईल करके रखा था ना, मटर आलू को, वो हम इसमें डाल देते हैं। आप इसको मटर आलू की सब्जी भी बोल सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनती है। इस तरह से रोज़ों में भी आप ये सब्जी बना सकते हैं। जैसे रोज़मर्रा में आजकल बरसात के मौसम में भी ना क्या होता है, हरी सब्जियां या फिर जो भी सब्जी आप घर में लाते हैं वो काफ़ी महंगी हो जाती है। तो इस सीज़न में भी मटर आप इस तरह से बना सकते हो आलू के साथ मिलाकर, तो टेस्टी भी बहुत लगती है और सबको बहुत पसंद आती है। फिर आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खाओ ना, एज ए चाट खाओ या फिर एज ए सब्जी खाओ, सभी तरह से ये अच्छी लगती है। हाफ टी स्पून डाल दिया है लास्ट में मैंने इसमें अमचूर पाउडर खटास के लिए। आप इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हो या फिर इसमें आधा नींबू का रस भी निचोड़ सकते हो। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस यहाँ पर अब हमें सब्जी को बहुत अच्छे से बॉईल करना है। पाँच से सात मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पर बॉईल करेंगे ढककर और इतनी देर में हमारी सब्जी बहुत अच्छे से बॉईल होने के बाद रेडी हो जाएगी। ये देखिए फाइनली हमारी यहाँ पर मटर के छोले बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं दोस्तों और बहुत ही बढ़िया बने हैं। इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर आप चाट के लिए बना रहे हो तब भी इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट है और अगर आप ऐसी सब्जी बना रहे हो तो भी परफेक्ट है। लेकिन ये ठंडी होने के बाद ना काफ़ी गाढ़ी हो जाती है, इसलिए अगर आप इसको काफ़ी देर बाद खाना चाहते हैं तो आप इसको स्टार्टिंग में थोड़ा पतला ही रखना। गार्निशिंग के लिए यूज़ किया है मैंने हरा धनिया, ऊपर से डाल देंगे और इसको आप सर्व कर सकते हो।
तो इसको बनाकर आप देखना, आप इसको समोसों के साथ खाइए, आलू टिक्की के साथ खाइए, या फिर इसको ऐसे ही आप इंजॉय कर सकते हो। इसके ऊपर आप हरी चटनी डालो, इमली की खट्टी मीठी चटनी डालें, थोड़े से भुजिया डालिए, थोड़ी सी सेव डाल सकते हो आप, छोटी छोटी मठरी जो होती है वो डाल सकते हो, तो बहुत ही अमेजिंग लगता है इसका टेस्ट। तो आप इस मटर की सब्जी को किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हो, मल्टीपल यूजेज हैं इसके और बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। बनाकर देखना, खाकर देखना और मेरी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। Thank you so much for watching.